गाइस ये देखिए, ये है स्प्रे डब्बा, इसमें है दवाई। ये दवाई है इमामेक्टिन, जो चूसक की वाली कीड़े को मारने के लिए यूज़ करूँगा। धान निकल के इसका जस्ट ख़त्म हुआ है, लेकिन पक के तैयार नहीं हुआ है, लेकिन देखने में बहुत ही आनंददायक नज़ारा ये देख। Hello guys, welcome back my channel. वापस से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइस, एक फार्मर की लाइफ होती है, कितने स्ट्रगल और हार्ड वर्किंग होती है, तो हर किसी का यही एक्सपीरियंस होता है। तो मेरा एक्सपीरियंस आज का क्या है, आपको इस ब्लॉग में देखने को मिलेगा। गाइस, मैं आज क्या-क्या काम कर रहा हूँ, आज इस ब्लॉग में आपको दिखाने वाला हूँ। तो गाइस, मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ऑल प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। गाइस, ये देखिए, ये है स्प्रे डब्बा, इसमें है दवाई। ये दवाई है इमामेक्टिन, जो चूसक की वाली कीड़े को मारने के लिए यूज़ करूँगा। और यहाँ है जो फसल में चलाने के ड्रिप में चलने वाला एक खाद है। और अभी मैं इसमें दवाई मिक्स करूँगा, उसके बाद यहाँ है जो ड्रिप में चलाने वाला खाद है, उसको मिक्स करके इसको चालू कर देता हूँ। फिर गाइस, मैंने तो दवाई जो मिलाने का काम था किया और उसके बाद ड्रिप भी चालू कर दिया है। ये पूरा अभी चल रहा है। तो अभी मैं जाऊंगा दवा छिड़कने, तो चलिए फिर। गाइस, ये देखिए, यहाँ लौकी लगा हुआ है, तो इसी में कीड़ा लगा हुआ है, तो मैं अभी इसी में दवाई का स्प्रे करूँगा।
गाइस फाइनली मैंने दवा छिड़कने का काम है जो कंप्लीट कर लिया है। देख सकते हैं ये पूरा दिख रहा होगा, इसमें पूरा दवाई छिड़का है। लगभग मुझे इस काम में डेढ़ घंटा लगभग लग गया है। तो मैं अभी घर जाने का है, तो उसके बाद मैं चलूँगा खेत। तो खेत में दिखाऊँगा कि धान हम लोग का किस तरह से है। गाइस मैं फ़िलहाल घर आ चुका हूँ, अभी मुझे और कुछ काम करना है। ये गाइस यहाँ मैं पूरा सामान रखता हूँ, जैसे खाद हो गया, ये सब जो भी औजार होते हैं यहीं रखता हूँ। ये है गाइस मिनी पावर टिलर। तो मैं इसको आज स्टार्ट करके देखूँगा क्योंकि ये रखे हुए बहुत दिन हो गए हैं, तो देखना पड़ेगा कि इसकी कंडीशन के ठीक ठाक है या नहीं। तो गाइस इसको चालू करके देखते हैं क्या कंडीशन है। गाइस टीलर का स्टार्टिंग देख के ऐसा लगा कि बहुत ही अच्छी कंडीशन में है फ़िलहाल, उसमें कोई ख़राबी या दिक्कत नहीं है। तो कुछ दिनों बाद इसका भी काम स्टार्ट हो जाएगा आने वाले नेक्स्ट सीजन के लिए। तो गाइस मैं अब जा रहा हूँ खेत की ओर और, और मैं दिखाऊंगा अपने खेत का क्या नज़ारा है अभी। गाइस ये देखिए हम लोग का खेत, जो क्या नज़ारा दिख रहा है। जो अभी धान निकल के इसका जस्ट ख़त्म हुआ है, लेकिन पक के तैयार नहीं हुआ है, लेकिन देखने में बहुत ही आनंददायक नज़ारा है। ये देखिए, आप किधर भी देखेंगे तो ये नज़ारा पूरा देखने को मिलेगा। गाइस इस कंडीशन में लाने के लिए हमें बहुत ही मशक्क़त और हार्ड वर्क करनी पड़ती है, क्योंकि किसानों का लाइफ ही ऐसी होती है गाइस, क्योंकि इस इसे पैदा करने में हमें बहुत समय लग जाता है, लगभग चार महीने का समय ले लेता है, तब जाके यह फसल तैयार हो जाता है। आप देखिए इस तरह का खेत है।
गाइस, क्या आपको पता है कि आज के डेट में हर कोई पैसा कमाता है, लेकिन उस पैसे कोई नहीं खाता। भले उस पैसे से कहीं से कोई चीज़ खरीद के खाता है, लेकिन वो भी किसान के द्वारा पैदा किया हो, हुआ होता है। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि किसान को भी एक सम्मान की दृष्टि से देखना चाहिए, क्योंकि वह अपनी कड़ी मेहनत के द्वारा फसल तैयार करता है, तब जाके हर किसी को भोजन मिल पाता है। अगर किसान अन्न पैदा ही करना छोड़ दे तो सबको भूखे मरने की नौबत आ जाए। तो गाइस, ये था हम लोग का खेत का कुछ नज़ारा। मैं आपको एक अपने बगल वाले खेत पे ले जाता हूँ, जहाँ सीड प्रोडक्शन का काम तो चल रहा है, लेकिन वह वहाँ का नज़ारा आपको दिखाता हूँ। गाइस, मैं बगल वाले खेत में आ गया हूँ। तो यहाँ का जो काम है सीड प्रोडक्शन वाला है, तो इसमें हाइब्रिड बीज बनाने वाला काम चलेगा। तो देखिए इसमें किस तरह सपोर्ट के लिए बनाया गया है। ये बहुत हाइट आ जाता है इसका पौधा, तो इसलिए सपोर्ट के लिए इस तरह से जुगाड़ बनाया जाता है। और ये नेट हाउस के लिए इस तरह से पूरा इंतज़ाम कर लिया गया है। आ, क्या नज़ारा है यहाँ देखने लायक, जो टेक्निकल खेती के रूप में किया जा रहा है। काफ़ी शानदार। गाइस, यहाँ देखिए, यह है बैगन, ये भी सीड प्रोडक्शन वाला काम है। तो इसमें भी सपोर्ट के लिए इस तरह से तैयारी किया गया है और यहाँ भी नेट हाउस लगेगा, तो इसका भी पूरा इंतजाम हो चुका है, नेट ढकना बाकी है। यहाँ भी बहुत ही शानदार नज़ारा है गाइस, पौधों का कंडीशन देखो एक नंबर। और इस साइड है करेला, तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो गाइस, तो इस तरह था आज का वीडियो। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए कमेंट में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आगे भी इसी तरह का वीडियो आपको देखने को मिलेगा, जो गांव के काम काज जो शानदार करते हैं और यहाँ का नज़ारा जो देख रहे हैं, तो आगे भी देखने मिलेगा। तब तक के लिए दूसरे वीडियो में मिलेंगे। बाय।